अब्दा का राशन हजम करने का आरोप धर्णे पर बैठे ग्रामेड जनपर बहराईच के तैसीर महसी के ब्लॉक फकर पूर के ग्राम सम्धा संग्वा के ग्रामेड धर्णे पर बैठे लेकपाल वग्राम प्रधान की कमी देखने को मिली लेकपाल शाम सुंदर काट रहे किनारा ग्रामेडों में आक्रोश शासन से लगाई गुहार धर्णा आपना युवास्वयम सेवक दल के नेतरतु में आगे और भी कुछ हो सकता है बड़ा निर्ण है अगर नहीं हुई सुनवाई तो आगे बढ़ेंगे प्रदैशन कारियों की तेल तैसीर मैसी से शिभाम मिश्रा की ये रिपोर्ट ना निभास कर लोग यहां आए हुई है धरने पर बैठे क्या है पूरा मामला दरसल दो दिन से जो ग्राम परधान द्वारा यहां पर लेकपाल और इन दोनों के बीच साथ में जो है रासन किट वित्रण हो रहा था उसमें यहां टोटन राजनित हुई है कि जो प्रधान को वोट दिये हैं उनको रासन किट मिली है और जो वोट नहीं दिये हैं उन परिवारों को पूरा पूरा घर ब्लैंक है उन परिवारों को रासन किट नहीं दिया गया ऐसे में महिलाएं तमाम बिधवा हैं बुजुर में बताए कि ऐसा करिए आप लोग को अभी दिया जाएगा जो एक सही सूची बना करके हमको दे दीजिए जब सही सूची बना करके साम को लेकर के आए तो बोले कि अब आप लोगों का वित्रण नहीं होगा जो करना है आप कर लीजिए आप लोगों को नहीं मिलेगा इसके बिरोध में लोग बैट गए हैं भूखारताल पे और हमारा यही कहना है कि हम लोग तब तक के यहां से नहीं हटेंगे जब तक के हम लोगों को जो है ग्राम पंचायत की पूरी जाच हो और जाच के हिसाब से जिक्किन परिवारों को दिया गया है जो जरूरतमंद परिवार इनकी जाच करा करके उसके बाद जो निकल रहा है उसके आधार पे इन लोगों को दिया जाए सासन से हम यही मांग रहे हैं कि पूरे संगवा ग्राम पंचायत की जाच कराई जाए और जाच कराने के बाद इन लोगों को रासन दिया जाए कारी में इसे तमाम परिवार हैं कि जो जरूरतमंद ना भी रहे होंगे उनको भी छोटे छोटे बच्चों को भी दिया गया है लेकिन एक बुजुर्ग बैठा है उसको नहीं मिला है तो ऐसा किस प्रकार से ये बित्रण हुआ है जांच कराई जांच कराने के बाद जो गलत तरीके से बित्रण हुआ है प्रधान और लेकपाल उसकी रिकवरी दे प्रधान रामकिशुन है और लेकपाल स्यांच सुन्दर है